श्री साई सच्चरित्र अध्याय अड़तीस बाबा की हांडी नाना सहे द्वारा देव मूर्ती की उपेक्षा नैवेद्य वितरन छांच का प्रसाद गत अध्याय में चावडी के समारोह का वर्णन किया गया है अब इस अध्याय में बाबा की हांडी तथा कुछ अन्य विश्यों का वर्णन होगा प्रस्तावना हे सद्गुरु साई तुम धन्य हो हम तुम्हें नमन करते हैं तुमने विश्व को सुख पहुंचाया और भक्तों का कल्यान किया तुम उदार रिदय हो जो भक्त गण तुम्हारे अभै चरण कमलों में अपने को समर्पित कर देते हैं तुम उनकी सदैव रक्षा एवं उद्धार किया करते हो भक्तों के कल्यान और परित्रान के निमित ही तुम अवतार लेते हो ब्रम्ह के सांचे में शुद्ध आत्मा रूपी द्रव्य ढाला गया और उसमें से ढल कर जो मूर्ती निकली वही संतों के संत श्री साई बाबा हैं साई स्वयम ही आत्मा राम और चिर आनंद धाम है इस जीवन के समस्त कारियों को नश्वर जानकर उन्होंने भक्तों को निश्काम और मुक्त किया बाबा की हांडी मानव धर्म शास्त्र में भिन्य भिन्य युगों के लिए भिन्य भिन्य साधनाओं का उलेख किया गया सत्युग में तक त्रेता में ग्यान, द्वापर में यग्य और कल्युग में दान का विशेश महात्मि है सर्व प्रकार के दानों में अन्य दान स्रिष्ठ है जब मध्यान के समय हमें भोजन प्राप्त नहीं होता तब हम विचलित हो जाते हैं ऐसी हिस्थिती अन्य प्राणियों की अनुभवकर जो किसी भिक्षुक या भूके को भोजन देता है वही श्रेष्ठ दानी है तैतिरियोप निश्द में लिखा है कि अन ही ब्रह्म हैं और उसी से सब प्राणियों की उत्पत्ती होती है तथा उससे ही वे जीवित रहते हैं और मृत्यू के उपरांत उसी में लै भी हो जाते हैं जब कोई अतिथी दोपहर के समय अपने घर आता है तो हमारा कर्तब यह हो जाता है कि हम उसका अभिनंदन कर उसे भोजन कराएं अन्यदान जैसे धन, भूमी और वस्तर इत्यादी देने में तो पात्रता का विचार करना पड़ता है परन्तु अन्न के लिए विशेश सोच विचार की आवश्यक्ता नहीं है दोपहर के समय कोई भी अपने द्वार पर आए उसे शीग्र भोजन कराना हमारा परमकर्तव्य है प्रथम तहा लूले, लंगडे, अंधे या रुग्ण बिखारियों को फिर उन्हें जो हात पैर से स्वस्थ हैं और उन सभी के बाद अपने संबंधियों को भोजन कराना चाहिए अन्य सभी की अपेक्षा पंगों को भोजन कराने का महत्व अधिक है अन्य दान के बिना अन्य सब प्रकार के दान वैसे ही अपूर्ण हैं जैसे की चंद्रमा बिना तारे पदक बिना हार, कलश बिना मंदिर, कमल रहित तालाब, भक्ती रहित भजन, सिंदूर रहित सुखागिन, मधुर स्वर्विहीन गायन, नमक बिना भोजन जिस प्रकार अन्य भोज पदार्थों में दाल उत्तम समझे जादी है, उसी प्रकार समस्त दानों में अन्य दान स्रेष्ठ है अब देखें कि बाबा किस प्रकार भोजन तयार कराकर उसका वितरन किया करते थे हम पहले ही उलेख कर चुके हैं कि बाबा अलपाहारी थे और वे थोड़ा बहुत जो कुछ भी खाते थे वह उन्हें केवल दो गुरहों से ही भिक्षा में उपलब्ध हो जाया करती थी परन्तु जब उनके मन में सभी भक्तों को भोजन कराने की इच्छा होती तो प्रारंभ से लेकर अंत तक संपूर्ण विवस्था वे स्वयम किया करती थे वे किसी पर निर्भर नहीं रहते थे और नाहीं किसी को इस संबंध में कष्ट ही दिया करते थे प्रथम तहा वे स्वयम बाजार जाकर सब वस्थुएं जैसे अनाच, आटा, नमक, मिर्ची, जीरा, खोप्रा और अन्य मसाले आदी वस्थुएं नगद दाम देकर खरीद लाया करते थे यहां तक की पीषने का कार्य भी वे स्वयम ही किया करते थे मस्जिद के आंगन में ही एक भट्टी बना कर उसमें अगनी प्रज्वलित करके हांडी में ठीक नाप से पानी भर देते थे हांडी दो प्रकार की थी, एक छोटी और दूसरी बड़ी एक में सौ और दूसरी में पांच सो व्यक्थियों का भोजन तयार को सकता था कभी वे मीठे चावल बनाते और कभी मांस मिश्रित चावल अर्थात पुलाव बनाते थे कभी कभी दाल और मुठकुले भी बना लेते थे पत्थर की सिल पर महीन मसाला पीस कर हंडी में दाल देते थे भोजन रुचिकर बने इसका वे भरसक प्रयत्न किया करती थे जुवार के आटे को पानी में उबाल कर उसमें चांच मिला कर अम्बिल या आम्टी बना थे और भोजन के साथ सब भक्तों को समान मात्रा में मांट देती थे भोजन ठीक बन रहा है या नहीं यह जानने के लिए वे अपनी कफनी की बाहें उपर चढ़ा कर निर्भय हो उबलती हांडी में हाथ डाल देते और उसे चारो ओर घुमाया करते थे ऐसा करने पर भी उनके हाथ पर न कोई जलन का चिन और ना चहरे पर कोई पीला की रेखा प्रतीत होती थी जब भोजन तयार हो जाता तब वे मस्जिद से बरतन मंगा कर मौलवी से फातिहा पढ़ने को कहते थे फिर वे मालसापती तथा तात्या पाटिल के प्रसाद का भाग पृथक रख कर शेश भोजन गरीब और अनात लोगों को खिला कर उन्हें तिर्प्त करते थे सच मुच वे लोग धन्य थे कितने भाग शाली थे वे जिन्हें बाबा के हाथ का बना और परुसा हुआ भोजन खाने को प्राप्त हुआ यहां कोई यह शंका कर सकता है कि क्यावे शाकाहारी और मांसाहारी बोज पदार्थों का प्रसाद सभी को बांटा करते थे इसका उत्तर बिलकुल सीधा और सरल है जो लोग मांसाहारी थे उन्हें हांडी में से दिया जाता था तथा शाकाहारीों को उसका स्पर्ष तकना होने देते थे ना कभी उन्होंने किसी को मांसाहार का प्रोथ साहन ही दिया और ना ही उनकी आद्रिक इच्छा थी कि किसी को इसके सेवन की आदत लग जाए यह एक अति पुरातन अनुभूत नियम है कि जब गुरुदेव प्रसाद वितरन कर रहे हो तभी यदि शिष्य उसके ग्रहन करने में शंकित हो जाए तो उसका अधा पतन हो जाता है यह अनुभू करने के लिए कि शिष्य गंड इस नियम का किस अंश तक पालन करते हैं वे कभी कभी परिक्षा भी ले लिया करते थे उदाहर नार्थ एक एकादशी के दिन उन्होंने दादा केलकर को कुछ रुपिये दे कर कुछ मांस खरीद लाने को कहा दादा केलकर पूरे कर्म कांडी थे और प्रायाहा सभी नियमों का जीवन में पालन किया करते थे उनकी द्रडभावना थी कि द्रव्य, अन्न और वस्त्र इत्यादी गुरु को भेंट करना परियाप्त नहीं है केवल उनकी आग्याहिशीग्र कारियान्वित करने से विप्रसन हो जाते है यही उनकी दक्षिना है दादा शीग्र कपड़े पहन कर एक थेला लेकर बाजार जाने के लिए उध्यत हो गए तब बाबा ने उन्हें लोटा दिया और कहा कि तुम न जाओ, अन्य किसी को भेच दो दादा ने अपने नौकर पांडु को इस कारिय के निमित भेजा उसको जाते देख कर बाबा ने उसे भी वापस बुलाने को कहा और यह कारिकरम स्थाइद कर दिया ऐसे ही एक अन्य अवसर पर उन्होंने दादा से कहा कि देखो तो नमकीन पुलाओ कैसा पका है दादा ने योही मुह देखी कह दिया कि अच्छा है तब वे कहने लगे कि तुमने न अपनी आँखों से ही देखा और न जिवा से स्वाद लिया फिर तुमने यह कैसे कह दिया कि उत्तम बना है थोड़ा धकन हटा कर तो देखो बाबा ने दादा की बांख पकड़ी और बल पूरवक बरतन में डाल कर बोले थोड़ा सा इस में से निकालो और अपना कटरपन छोड़ कर चक कर देखो जब मा का सच्चा प्रेम बच्चे पर उमड आता है तब मा उसे चिकोटी भरती है परन्तु उसका चिलाना या रोना देख कर वह उसे अपने हरदे से लगाती है इसी प्रकार बाबा ने सात्विक मात्र प्रेम के वश हो बाबा का इस प्रकार हात पकड़ा यथार्त में कोई भी संत या गुरू कभी भी अपने कर्मकांडी शिश को वर्जित भोज के लिए आग्रह करके अपकीर्ती करना पसंद ना करेगा इस प्रकार हांडी का कारिक्रम सन 1910 तक चला और फिर स्थगित हो गया जैसा पूर्व में उलेख किया जा चुका है दास गणू ने अपने कीतन द्वारा समस्त बंबई प्रांथ में बाबा की अधिक कीति फेलाई फलतह इस प्रांथ से लोगों के जुंड के जुंड शिर्डी को आने लगे और थोड़े ही दिनों में शिर्डी पवित्रतीत क्षेत्र बन गया भक्त गण बाबा को नईवेद्य अर्पित करने के लिए नाना प्रकार के स्वादिष्ट प्रादार्थ लाते थे तो इतनी अधिक मात्रा में एकत्र हो जाता था कि फकीरों और विखारियों को संतोष पूरवक भोजन कराने पर भी बच जाता था नैवेद्य वितरन करने की विधी का वर्णन करने से पूर्व हम नाना साहिब चांदुर करकी उस कथा का वर्णन करेंगे जो स्थानिय देवी देवताओं और मूर्तियों के प्रती बाबा की सम्मान भावना की धियोतक है कुछ व्यक्ति अपनी कल्पना के अनुसार बाबा को ब्राह्मन तथा कुछ उन्हें यवन समझा करते थे परंदु वास्तों में उनकी कोई जाती न थी उनकी और इश्वर की किवल एक जाती थी कोई भी निश्चय पूर्वक यह नहीं जानता कि वे किस कुल में जन्मे और उनके माता पिता कौन थे फिर उन्हें हिंदु या यवन कैसे घोशित किया जा सकता है यदि वे यवन होते तो मस्जद में सदैव धुनी और तुलसी व्रंदावन ही क्यों लगाते और शंख घंटे तथा अन्य संगीत वाद्य क्यों बजाने देते हिंदुओं की विविद प्रकार की पूजाओं को क्यों स्वीकार करते यदि सच मुच यवन होते तो उनके कान क्यों चिदे होते तथा वे हिंदु मंदिरों का स्वयम जीर नोधार क्यों करवाते उन्होंने हिंदुओं की मूर्तियां तथा देवी देवताओं की जरासी उपेक्षा भी कभी सहन न की एक बार नाना साहिब चांदुरकर अपने साढ़ू अर्थात साली के पती श्री बिनीवले के साथ शिर्डी आये जब वे मस्जिद में पहुंचे बाबा वार्तालाप करते हुए अनायास ही क्रोधित होकर कहने लगे तुम दीर्ग काल से मेरे सानिध्य में हो फिर भी ऐसा आचरन क्यों करते हो नाना साहिब प्रथम तहा इन शब्दों का कुछ भी अर्थ ना समझ सके अतहा उन्होंने अपना अपराध समझाने की प्रात्ना की प्रत्युत्तर में उन्होंने कहा कि तुम कब कोपरगाउं आये और फिर वहां से कैसे शिर्दिया पहुंचे तब नाना साहिब को अपनी भूल दुनंधी ग्यांत हो गई उनका यह नियम था कि शिर्दि आने से पुर्व वे कोपरगाउं में गोदावरी के तट परस्थित शिर्दत का पोजन किया करते थे परंतु रिष्तेदार के दत उपासक होने पर भी इस बार विलंब होने के भैसे उन्होंने उनको भी दत्तमंदर जाने से हतोत साहित किया और वे दोनों सीधे शिर्दी चले आए अपना दोश स्वीकार कर उन्होंने कहा कि गोदावरी में सनान करते समय पैर में एक बड़ा कांटा चुब जाने के कारण अधिक कश्ट हो गया था बाबा ने कहा कि यह तो बहुत छोटा सा दंड था और उन्हें भविष्य में ऐसे आचरण के लिए सदैव सावधान रहने की चेतावनी दी अब हम नईवेद्य वितरण का वर्णन करेंगे आर्ती समाप्त होने पर बाबा से आशिरवार तथा उदी प्राप्त कर जब भक्तगंड अपने अपने घर चले जाते तब बाबा परदे के भीतर प्रवेश कर निम्बर के सहारे पीठ तेक कर भोजन के लिए आसन ग्रहन करते थे भक्तों की दो पंक्तियां उनके समीप बैठा करती थी भक्तगंड नाना प्रकार के नैवेद्य पूरी पूरण पोली पेडा बर्फी बासुंदी उपमा अंबे मोहर थाली में सजा सजा कर लाते और जब तक वे नैवेद्य स्वीकार न कर लेते तब तक भक्तगंड बाहर की प्रतिक्षा किया करते थे समस्त नैवेद्य एकत्रित कर दिया जाता था तब वे स्वयम भगवान को नैवेद्य अरपन कर स्वयम ग्रहन करते थे उसमें से कुछ भाग बाहर प्रतिक्षा करने वालों को देकर शेश भीतर बैठे हुए भक्त पालिया करते थे जब बाबा सबके मध्य में आविराजते तब दोनों पंक्तियों में बैठे हुए भक्त त्रुप्त होकर भोजन किया करते थे बाबा, प्रायह, शामा और निमोनकर से भक्तों को अच्छी तरह भोजन कराने और प्रतियेक की आवशक्ता का सावधानी पूर्वक ध्यान रखने को कहते थे वे दोनों भी इस कार्य को बड़ी लगन और हर्श से करते थे इस प्रकार प्राप्त प्रतियेक ग्रास भक्तों को पोशक और संतोश दायक होता था कितना मधुर, पवित्र, प्रेम, रस, पूर्ण भोजन था वह सदा मंगलिक और पवित्र छांच का प्रसाद इस सत्संग में बैठकर एक दिन जब हिमाडपंत पूर्ण तहा भोजन कर चुके तब बाबा ने उन्हें एक प्याला छांच पीने को दिया उसके श्वेत रंग से वे प्रसन तो हुए परन्तु उदर में जरासी भी गुनजाईश ना होने के कारण उन्होंने केवल एक घूंट ही पिया उनका यह उपेक्षात्मक व्यवहार देखकर बाबा ने कहा कि सब पी जाओ ऐसा सू अवसर अब कभी न पाओगे तब उन्होंने पूरी चांच पीली किन्तु उन्हें बाबा के सांकेतिक वचनों का मर्म श्री घ्रही विदित हो गया क्योंकि इस घटना के थोड़े दिनों के पस्चात ही बाबा समाधिस्त हो गए पाठकों अब हमें अवश्य ही हेमाडपंत के प्रती कृदंगे होना चाहिए क्योंकि उन्हें ने तो चांच का प्याला पिया परन्तु वे हमाने लिए यथेश्ट मात्रा में श्री साई लीला रूपी अम्रत देखे श्री सद्गुरू साईना धर्पनमस्तू शुभम भवतू